आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं अपने गार्डन के जो rainy season में खिलने वाले फ्लावर प्लांट्स हैं, फ्लावर्स हैं, वो दिखाऊंगी। बहुत खूबसूरत फूल खिल रहे हैं। हमारे यहाँ विंटर में भी खिल फूल खिलते हैं, समर में भी फूल खिलते हैं, rainy season में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो इस टाइम जो ब्लूमिंग है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग जिसमें हो रहे हैं। वैसे तो फ्लावर बहुत सारे प्लांट्स हैं और अगर इस तरह से मैं बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा तो मैंने कुछ डिसाइड किया कि फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट में ही ये आपको दिखाऊंगी। तो जो मेरे फर्स्ट है मंडेविला की वाइन से स्टार्टिंग करते हैं। ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग देने वाली वाइन है और ईजिली लग जाती है, समझ लीजिए। इसका लगाने का टाइमिंग भी बहुत अच्छा है। तो चलिए अब दूसरा माल में दिखाती हूँ। देखिए मैं सबको कोशिश करूँगी आपको दिखाने की। ये देखिए बहुत अच्छी खुशबू देने वाला फ्लावर्स। इसके मेरे यहाँ जो गार्डन में इस टाइम खिले हैं, तीन दो पॉट हैं मेरे पास और दोनों पॉट में बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। एक स्टिक की पूरी आती रजनीगंधा, देखिए नाम भी मैं कोशिश करूँगी। अब आ जाते हैं कनेर की बात। ये कनेर का फूल मेरे यहाँ चार दिन से खिला हुआ, फ्लावरिंग बर्ड्स बहुत सारी हो गई हैं, अब खिलना स्टार्टिंग हो गई है। देखिए सब स्टार्टिंग हो रही है, कितने प्यारे प्यारे फूल लग रहे हैं। तो आप भी जाके इन सब चीज़ों को जो मैं प्लांट आपको दिखाऊंगी नर्सरी से ला सकते हैं। नाग चंपा बहुत आसानी से फ्लावरिंग होती है, बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। इसका समझ लीजिए डॉर्मेंसी का पीरियड जो होता है वो सिर्फ विंटर में रहता है। विंटर में सारी लीव्स गिरा देता है, फिर उसके बाद ये फरवरी से इतनी अच्छी अच्छी लीव्स देता है, ग्रोथ भी बहुत अच्छी होता है। और समर में थोड़ा तेज़ धूप से थोड़ा सा ये होता है, इसकी लीव्स बर्न हो जाती हैं। तो फिर ये कोई बात नहीं, rainy season starting होने ही से पहले ये अपनी ग्रोथ बनाना स्टार्टिंग कर देता है और फूल फिर स्टार्ट हो जाते हैं। बहुत अच्छा कलर, बहुत अच्छी फ्लावरिंग स्टेम, देखिए पूरा ब्लूमिंग से भरा हुआ, बहुत अच्छी लीव्स ग्रोथ भी टिप पे फ्लावरिंग होती है। कोशिश मैं यही करूँगी कि आपको कुछ थोड़ी बहुत उसकी जानकारी भी देती रहूँ। आप इसे नर्सरी से भी ला सकते हैं और इसको हम लोग कटिंग के थ्रू भी लगा सकते हैं। कटिंग के थ्रू ईजिली लग जाती है। देख रहे हैं टिप पे आप एक जो फ्लावर अभी खिला नहीं है, ये मांडवेला, ओ सॉरी, इसमें आलामांडा की वाइन के प्लांट है। आलामांडा की वाइन भी आती है, प्लांट भी आता है। इसमें येलो कलर के फ्लावरिंग खिलेंगे और बहुत अच्छी, मैं इसका एक सेपरेट वीडियो जरूर बना के आपको दूंगी, पूरी जानकारी उसमें अपडेट जरूर दूंगी। अब आ जाते हैं एक यो वाइन मॉर्निंग ग्लोरी, तो इतनी बेहतरीन मेरे यहाँ खिल रही है, इतने ज़बरदस्त फ्लावरिंग हो रही है, फूल ही फूल। एक स्टिक में सिर्फ दिखा रही हूँ आपको, पूरा फूल में फूल ही फूल आपको इतने अच्छे होते हैं। बस ये बात होती है कि मैं एक ही दिन इसमें फूल रहते हैं, दूसरे दिन दूसरे फूल खिलेंगे और बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो इनको भी आप नर्सरी से जाके अभी भी ला सकते हैं। वाइन परमानेंट वाइन नहीं है, मगर आपको इसकी सीड्स हर बार इनको ग्रो करना होता है। और सीड्स के मैं पैकेट तो आप जानते हैं ईजिली नर्सरियों में मिल जाती है, कहीं पे आप नर्सरी जाके प्लांट भी ले सकते हैं। और देखिए कितने प्यारे प्यारे फूल लगते हैं, इसमें कलर वैरायटी बहुत होती है, पिंक कलर आता है, शेड में आते हैं।
आप देख लेते हैं इसके बारे में। जैस्मिन, जैस्मिन देखिए कई वैरायटी होती है बहुत सारी, और इतनी फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होती है। नाइट में इसके फूल खिलते हैं जब तो बहुत अच्छा लगता है आपके गार्डन में, और इसलिए इसको हम नर्सरी से परचेस करके ला सकते हैं, अभी ये लगा सकते हैं और ये हमें अक्टूबर तक फ्लावरिंग देने वाले हैं। देखिए जो मैं दिखा रही हूँ ये सारे अक्टूबर तक फ्लावरिंग। अब आ जाते हैं इसके बारे में तो सभी जानते हैं। केना के बारे में, इसको हमारे यहाँ केले कनेर भी कहा जाता है, वो सॉरी कनेर नहीं, हमारे यहाँ केना नीली के नाम से बहुत फेमस है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग। इसके मेरे पास दो वैरायटी भी हैं, एक वैरायटी में भी कलियाँ स्टार्टिंग हो गई हैं और एक वैरायटी में फ्लावरिंग स्टार्टिंग हो गई है, जो दो आपको मैं दिखा रही हूँ। बहुत प्यारी फूल खिलते हैं, खूबसूरत कलर होते हैं और एक दिन रहता है, दूसरे दिन न्यू फ्लावर आते हैं।
ये इसे लगाने का बहुत अच्छा टाइमिंग है, इस टाइम आप इसको लगा सकते हैं और बहुत अच्छी फ्लावरिंग के लिए। आप आते हैं रेन लिली। मेरे पास रेन लिली की चार वैरायटी हैं, जैसे कि बिल्कुल वाइट है और मेरे पास एक शेड में है, जैसे कि ऑफ वाइट की शेड में होता है, जो सा पिंक शेड है तो आता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। देख रहे हैं चारों तरफ कलियाँ कलियाँ आती हैं। रेन लिली जुलाई में से स्टार्टिंग इसकी फ्लावरिंग हो जाती है, अक्टूबर तक इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। देखिए एक पिंक कलर ये है मेरे पास, इसके पिंक कलर के फ्लावर के साइज़ बड़ा है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और बहुत अच्छी ग्रोथ भी है। तो रेन परमानेंट प्लांट है, इसके सेव करके इसी पॉट में छोड़ दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से नेक्स्ट टाइम ये हरे भरे साल भर रहते हैं। और rainy season starting होती ही फ्लावरिंग स्टार्टिंग हो जाती है इसमें। और ये मेरे पास येलो है, इसके मेरे पास तीन बल्ब या मिल्क मुझे मिल्क पाए थे नर्सरी से और इनमें भी तीनों में ग्रोथ हो रही है, मगर ये पूरा पॉट अब भर देंगे नेक्स्ट ईयर तक। तो ये धीरे धीरे डिवाइड होते रहते हैं, बहुत जल्दी ग्रोथ होती है इनकी। तो इनको ईजिली ला सकते हैं नर्सरी से या बाय करके आप नर्सरी से ला सकते हैं, या इनके बल्ब आपके कहीं बीज भंडार या मंगा सकते हैं। बहुत आसानी से ग्रोथ होती है, फर्टिलाइज़र का सिर्फ ख्याल रखना पड़ता है। एक प्लांट में न्यू लगाया है मैंने और इसकी ग्रोथ भी अच्छी हो रही है, फूल भी बहुत प्यारा सा। इसको मैं नीली बुश के नाम से भी बोलते हैं, नीली बेल के नाम से बोलते हैं, बहुत नाम इस बेल प्लांट के हैं और बहुत अच्छी फ्लावरिंग। इसमें वाइट और पिंक ये और आपको पर्पल कलर दिख ही रहा है, इस कलर में है। तो मेरे पास दो प्लांट मैंने मंगाए थे, इसमें मैंने एक वीडियो पहले से अपलोड कर रखा है। यूफोर्बिया भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग का टाइमिंग है और ये साल भर फूल देती हैं और ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है। पानी बहुत कम उनको चाहिए होता है, इनको पानी आप कम देंगे तो ये प्लांट हमेशा हरे भरे बने रहेंगे और बहुत अच्छी ग्रोथ होती रहेगी। ज़्यादा पानी डालने से ना ये होता है कि इनकी रूट्स गल जाती हैं। ये ये रेगिस्तानी प्लांट है और हम लोग अपने घरों में भी लगा लेते हैं, मगर इनमें पानी की बहुत कम मात्रा ज़रूरत होती है, बहुत कम। ये याद रखिए कि जितना कम इनको पानी देंगे अच्छी ग्रोथ होती, होती रहेगी और अगर ज़्यादा पानी आपने दे दिया तो समझ लीजिए ये प्लांट अब बिल्कुल फिनिश। तो ये हमारे यहाँ साठ रुपये सत्तर रुपये इस हिसाब से रेंज में मिल जाते हैं। और ये पर्टिकुलर पत्ते सभी लोग जानते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग टाइमिंग है और ज़बरदस्त मक्खियाँ भी अपना काम कर रही हैं। ये देखिए गज़ेनिया में भी अभी मेरे प्लांट में फ्लावरिंग हो रही है, मगर फूल छोटे हैं। मैंने ये प्लांट को सेव करके रखा है, पूरी गर्मी भर ये फूल देता रहा, अभी भी फूल दे रहे हैं, मगर फूल का साइज़ छोटा है। अब मैं अक्टूबर जैसे, अक्टूबर से आप जैसे पंद्रह अगस्त के बाद आप, पंद्रह अगस्त के बाद इनको मैं डिवाइड भी कर दूँगी और लगा दूँगी। आप देखिए ये भी बहुत अच्छी, ये गंधराज बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है और इसमें भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। इसमें अपलोड वीडियो आने वाला है जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि मैं इसमें फ्लावरिंग कितनी अच्छी मैंने कैसे ली। छोटे से पॉट है उसमें इतनी ज़बरदस्त अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, हम बहुत अच्छे से फर्टिलाइजर। और ये वाइन के बारे में तो मैं आपको क्या क्या बताऊँ, जब से ये फरवरी से इतनी अच्छी फ्लावरिंग कर रही है, बहुत अच्छी। इसको ऑरेंज पील बहुत पसंद है, इसका पंडोरा नाम है। इसको ऑरेंज पील्स जितनी अच्छी आप पंद्रह दिन में देते रहेंगे तो समझ लीजिए फूल ही फूल, फूल ही फूल आते रहते हैं। और ये वाइन बहुत अच्छी सी ग्रोथ भी करती है, फूल बहुत प्यारे रहते हैं इसके, खूबसूरत। इसमें काफ़ी कलर आते हैं, आप चाहें पिंक कलर ले, पर्पल ले सकते हैं, वाइट मेरे पास है ही, और बहुत प्यारे प्यारे कलर हैं। आप इसको बहुत ईजिली लगा सकते हैं। हमारे यहाँ ये हंड्रेड रुपीज़ की रेंज मिल जाती है। हर चीज़ रेंज अलग अलग होती है, हर नर्सरी की अलग अलग रेंज होती है। हमें कहीं सही मिल जाता है, हमें कहीं महंगे मिलते हैं। हर जगह की कन्वेंस का प्राइस सबसे ज़्यादा लग जाता है। और पिंडोरा इस टाइम मेरे में बहुत अच्छे से, देखिए मक्खियाँ कितना सुबह से, ये हम सुबह के सात बजे का वीडियो बना रही हूँ और ये देखिए मक्खियाँ अपना काम में लगी हुई, सारे फूल खोल रही हैं और कितने कई फूल भी खुलना बाकी हैं, कोई खुल रहे हैं, इनकी अपनी ड्यूटी कर रही हैं। और देखिए कितने, चलिए एक और पेड़ आपको दिखाते हैं। मैं ये देखिए मंडविला अलामांडा, आज कभी कभी ये दो मंडविला और अलामांडा में थोड़ा कंफ्यूज हो जाती हूँ। और ये बहुत, ये मांडविला अलामांडा की वाइन है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाली है और ख़ूबसूरत। इसमें कलर मैंने यही देखा है और इसके प्लांट जो आता है उसमें दो कलर तीन कलर मिल जाएंगे। और ये वाइन तो बहुत अच्छी है, इसको ज़रूर लगाइए। आप आ जाते हैं, देखिए ये भी वे प्लांट के बारे में सभी लोग जान सदाबहार, ये देसी वाला है। ये देसी वाला हमेशा फूल देने वाला प्लांट होता है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। जब से मैंने इसको सीड्स के थ्रू लगा, मैंने लगाया भी नहीं किसी गमले में, मेरे दूसरे प्लांट से सीड्स है। एक वाइट मैंने आपको बताया था कि मैं दिखाऊंगी आपको। देखिए एक मेरा ये देखिए वाइट बिल्कुल बिल्कुल टोटल वाइट में है, बहुत खूबसूरत। अब आ जाते हैं रोज़ की भी बात, जब हम फूल दिखाएं आपको तो गार्डन में रोज़ ना होते हो ही नहीं सकता। इस टाइम देसी रोज़ बहुत अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं। और मेरे पास में बटन रोज़ भी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, बहुत अच्छी फूल वो भी दे रहे हैं। और खूबसूरत फूलों के साथ देखिए आपको ये वाला रोज़ भी दिखाऊँ, ये पिंक रोज़ है और देसी रोज़ है, बहुत प्यारी खुशबू भी आती है। और कलर देसी रोज़ में जैसे सभी लोग जानते हैं थोड़ा वाइट पिंक और ये सॉरी रेड कलर का बहुत अच्छे से आता है। और इसमें जो मैंने बटन रोज़ भी लगाए हैं उसका भी कलर बहुत प्यारा है, बहुत खूबसूरत लगता है। तो रोज़ इस टाइम आप देसी रोज़ लगा लीजिए, देसी रोज़ ईज़िली लग जाएगा, सर्वाइव भी बहुत अच्छा करेगा। ये मेरे पास बटन रोज़ हैं और भी दो कलर में हैं, बहुत प्यारे फूल आते हैं, साल पर फूल देते हैं, साइज़ एक ही रहता है, छोटे छोटे साइज़ रहते हैं। बटन रोज़ के सभी सब जानते हैं कितने छोटे साइज़ के होते हैं। अब आ जाते हैं रेड कलर में है मेरे पास नाइन ऑफ क्लॉफ नोजिया, ये भी बहुत ढेर सारे कलर हैं, कुछ खिले हैं कुछ अभी नहीं खिले, इस तरह खिलते रहते हैं तो बहुत खूबसूरत अपना बास्केट लगती है या किसी हैंगिंग बास्केट में लगाइए। अब ये चित्रक है, चित्रक के डिफरेंट कलर हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा दे बता देती हूँ। मेरे पास तो ये अभी आपको ये ब्लू कलर में दिख रहा है, वाइट आता है, पिंक आता है, रेड आता है। इसमें कोई भी कलर आप ले लीजिए, बहुत अच्छी फ्लावरिंग का टाइम है, परमानेंट प्लांट है। आप देखिए ये डबल चांदनी का भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और बहुत अच्छा टाइमिंग है इसको लगाने का। rainy season में सारे ज़्यादातर प्लांट लग जाते हैं। आप इस टाइम कोई भी प्लांट अगर लेके नर्सरी से आते हैं तो सारे प्लांट लग जाते हैं। अब आ जाते हैं इस प्लांट के बारे में, बहुत अच्छी फ्लावरिंग देने वाला है, रूलिया रोज़ के नाम से इसको बुलाया जाता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग, ये परमानेंट फ्लावर करते देते हैं और बहुत अच्छी फ्लावरिंग देने वाले हैं। डॉर्मेंसी पीरियड में बहुत कम जाते हैं, वैसे हमेशा मैंने इसमें देखे हैं, मेरे यहाँ डेढ़ साल हो गया है इसको लगे हुए फूल होते रहते हैं। अब ये है मैक्सिकन पिटूनिया, मेरे फ्रेंड ने पूछा इसका एक सेपरेट वीडियो बनाइए, ज़रूर बनाऊंगी, मुझे वक्त मिलेगा, इसलिए कि कोशिश यही है कि आप लोगों को आपकी फरमाइश जो मैं जो कमेंट्स के लिए कहते हैं, बनाने के लिए बोलते हैं, मैं ज़रूर बनाने की कोशिश करती हूँ, कोशिश करूँगी इसको भी बनाएंगे। मैक्सिकन पिटूनिया में बहुत अच्छी फ्लावरिंग देने वाले। आप देखिए नाइन ऑफ क्लॉफ की कई वैरायटी मैंने आपको रेड दिखाई, कुछ मेरे पास ये कलर की भी है। वैरायटी तो बहुत सारी है, मगर फूल किसी में अभी आ रहे हैं किसी में नहीं आ रहे, स्टेम इसलिए नहीं पूरे दिखा सकती ना मैं आपको बहुत सारे कलर दिखाती। अब आ जाते हैं इसको हम लोग लोटस हिबिस्कस के भी नाम से जानते हैं। बहुत अच्छी फ्लावरिंग का टाइमिंग है, इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं ईज़िली। अब बहुत ईज़िली कटिंग लग जाती है, मैंने कटिंग लगाई है, मेरी सक्सेस हो जाएंगी, मैं ज़रूर आपको अपडेट देती रहूँगी। आप इसके बारे में तो सभी लोग जानते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और बहुत प्यारे प्यारे मुझे इसमें फूल मिलते हैं। तो इसके बारे में पेटिकोमा के बारे में तो क्या बताऊँ आपको, बहुत सारी अच्छी वैरायटी आती है, परमानेंट प्लांट है और बहुत प्यारे प्यारे फूल लेने के लिए ज़रूर इसको लगाइएगा। इस टाइम इसको नर्सरियों में बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा। ये लगाने का टाइमिंग है तो बहुत प्यारे। अब देखिए गार्डन में अगर रोज़ है और ये बेला ना हो तो हो ही नहीं सकता है। बेला भी इस टाइम बहुत अच्छी फ्लावरिंग का टाइमिंग है, ईज़िली लग जाते हैं, कटिंग से भी लग जाती हैं। तो कोशिश करिए ज़रूर ज़रूर इसको लगाइएगा। और जो मैंने आपको कोशिश करके दिखाए हैं प्लांट्स, और थोड़े से बस ख़त्म होने वाला है वीडियो, और सबके जानते देखिए मनोकामनी भी बहुत अच्छी ब्लूमिंग हो रही है और ये भी परमानेंट प्लांट है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। ये हमारे यहाँ फिफ्टी रुपीज़ या सिक्सटी रुपीज़ की रेंज में मिल जाते हैं। इनको ज़रूर लगाइए, कोशिश कीजिए। अब आलमंडा की मैं एक प्लांट और दिखा देती हूँ जिसमें बहुत अच्छी, ये आलमंडा का प्लांट है, इसमें भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हुई है और मैंने इसमें कटिंग के वीडियो काफ़ी डाले हैं, आप चेक करके लगा सकते हैं। कटिंग भी इजीली इसकी लग जाती है। इस टाइम आप ये बहुत अच्छा टाइमिंग है कटिंग लगाने का। तो इसके अकॉर्डिंग आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी वीडियो पे कमेंट कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना ज़रूर है देखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।